Hi everyone, welcome on my YouTube channel. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो ए, ए.रामचंद्रन, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, तो इनसे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेंगे उनको आज हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें जो पहला पॉइंट है हमारा वो है इनका जन्म। तो इनका जन्म जो है 19 अगस्त 1935 ईस्वी में केरल के अटिंगल त्रावणकोर में हुआ था और इनकी जो मृत्यु है वो 10 फरवरी वो 2024 में हुई है, अभी हाल ही में हुई है। नई दिल्ली में इनकी मृत्यु हुई थी, वो भी 89 वर्ष के थे ये। और इनकी जो शिक्षा रही है वो शांति निकेतन में हुई है, वो भी रामकिंकर बैज और विनोद बिहारी मुखर्जी से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। और उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में रामचंद्रन शांति निकेतन में अकीनो विजिटिंग के प्रोफेसर के रूप में भी आए हुए थे। तो विजिटिंग प्रोफेसर यहाँ पे शांति निकेतन में कब बने थे? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। और इनको आकृति मूलक कलाकार के रूप में भी जाना जाता है। इनकी जो आकृतियाँ रही हैं बहुत ही सुंदर बनी हुई हैं चित्रों में। इन्होंने बच्चों के लिए एक बच्चों के लिए बहुत सारी पुस्तकें भी लिखी हैं और उनको चित्रित भी किया हुआ है। इसके अतिरिक्त इन्होंने डाक विभाग के अनेक टिकटों का भी डिजाइन कार्य किया हुआ है। 1960 ईस्वी में इनकी प्रथम प्रदर्शनी लगी हुई थी, वो भी दिल्ली में लगाई हुई थी इन्होंने। इनकी कला के विकास में जापानी कलाकार कोको अकीनो का विशेष योगदान रहा है और ये अति यथार्थवादी कलाकार के रूप में भी जाने जाते हैं। इनको पुरस्कार अब देख लेते हैं कौन-कौन से प्राप्त हुए हैं। तो 2005 ईस्वी में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। और नेक्स्ट जो इनको पुरस्कार मिला हुआ है वो ललित कला अकादमी के द्वारा फेलोशिप का पुरस्कार मिला हुआ था 2002 ईस्वी में। और उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनको अमन गमन का पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। अब नेक्स्ट जो देख लेते हैं, दिया हुआ है कि ए.रामचंद्रन का कला संसार नामक एक पुस्तक भी है, वो इनके ऊपर विनोद भारद्वाज ने लिखी हुई है। नेक्स्ट इनके चित्र जो फेमस फेमस है उनको देख लेते हैं। जैसे कि दिया हुआ है पहला चित्र कि ययाति, ये ययाति मोस्ट इम्पॉर्टेंट चित्र है जो कि एक सीरीज बनी हुई है और इसका जो टाइम रहा है वो उन्नीस सौ बयासी से लेकर के छियासी ईस्वी तक की इसका टाइम रहा है। और जो ययाति जो श्रृंखला है उसमें यह जो है काव्य जो है हमारा महाभारत से संबंधित एक साठ फीट की एपिक म्यूरल पेंटिंग है, जिसमें कि बारह पैनल बने हुए हैं और पैनलों के केंद्र में तेरह मूर्ति शिल्प भी बने हुए हैं। ये एक पूरी की पूरी श्रृंखला बनाई गई है। अब नेक्स्ट इनके अन्य चित्र जैसे कि न्यूक्लियर रागनी, ग्रीन लोटस पॉन्ड, कब्र खोदने वाले, आइकनोग्राफी, तूतीनामा, मानसरोवर, उर्वशी और काली पूजा और कमल सरोवर इत्यादि जो चित्र हैं वो इनके ही द्वारा बनाए गए हैं। इसको एक बार और पढ़ देती हूँ मैं कि न्यूक्लियर रागनी ग्रीन लोटस पॉन्ड, कब्र खोदने वाले, आइकनोग्राफी, तूतीनामा और मानसरोवर और उर्वशी, काली पूजा और कमल सरोवर। नेक्स्ट अब देख लेते हैं, इम्पॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है कि इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में केरल विश्वविद्यालय से मलयालम में साहित्य में जो शिक्षा प्राप्त की हुई थी एमए की, वो कहाँ से प्राप्त की? केरल विश्वविद्यालय से, वो भी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में कला भवन शांति निकेतन से इन्होंने रामकिंकर बैज और विनोद बिहारी मुखर्जी से कला की शिक्षा प्राप्त की थी। और ए.रामचंद्रन रहे हैं वो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय से, यानी कि नई दिल्ली में जो स्थित है, वहाँ से चित्रकला के प्रोफेसर तथा विभागाध्यक्ष भी वहाँ के रह चुके हैं। तो कब कब रहे हैं? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। और इनकी एक प्रसिद्ध श्रृंखला जो अभी मैंने आपको बताई थी, ययाति, जिसका टाइम रहा था बयासी से छियासी तक की, ये प्रसिद्ध कृति जो है वो महाभारत से संबंधित है। ये क्वेश्चन पहले पूछा भी गया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में। और इनकी जो ये कृति रही है वो साठ फीट लंबी रही है, जो कि म्यूरल पेंटिंग है, जिसके बारह पैनल है और प्रत्येक जो ये जो पेंटिंग बनी हुई है इसके केंद्र में तेरह मूर्ति शिल्प भी बने हैं। उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में पोखरण राजस्थान परमाणु विस्फोट के आहत होकर के इन्होंने न्यूक्लियर रागनी नामक एक प्रसिद्ध श्रृंखला भी बनाई हुई थी। ये भी फेमस रहा है इनका चित्र न्यूक्लियर रागनी। अब ये इनके कुछ फेमस चित्र देख लीजिए जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये देख लीजिए, ये जो है चित्र, इसका नाम है न्यूक्लियर रागनी। नेक्स्ट जो हमारा दिया हुआ है वो है चित्र झूले पर झूले पर लड़की, जिसका नाम है Krishna the girl on the swing. ये आपका कैनवास पर बना हुआ है ऑयल कलर में, वो भी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में बना हुआ है। नेक्स्ट पर देख लेते हैं, ये भी एक चित्र है जो कि है ययाति। इससे रिलेटेड बहुत सारे चित्र हैं इनके, जो कि ययाति एक पूरी की पूरी श्रृंखला ही बनी हुई थी। तो ये जो कुछ फेमस वर्क्स है जो कि ए.रामचंद्रन जी के द्वारा बनाए गए हैं। तो इनके बारे में जितनी भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट जानकारी थी उनको मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.